नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल एस्ट्रो सच पर दोस्तों यदि आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले ओम नमशिवाय हर हर महादेव दोस्तों मा लक्ष्मी जी आपके ऊप पर करेंगे धन की वर्षा बस गुरुवार की रात चुपचाप फेंक देना यहां पर पांच जीरे के दाने रातों रात बन जाओगे आप करोडपती और मा लक्ष्मी जी के आशीरवाद से आपके जीवन काल में होती रहेंगी धन की वर्षा दोस्तों हो सकता है यह बात पता ना हो आपके घर के रखे कई ऐसे मसाले होते हैं जिनका यदि आप सही तरह से उपाय करें तो जीवन में चल रही समस्त तरह की समस्याओं से आपको से जल्द मुक्ती मिल सकती है और उन्ही मसालों में से एक मसाला जीरा जिसका इस्तिमाल वैसे तो आप लोग खाने के स्वाद को बढ़ाने के लिए करते हैं परन्तु यह बात आपको पता नहीं होगी कि जीरे का सही तरह से उपाय किया जाए तो न केवल जीवन की हर तरह की समस्याओं से आपको शीग्र से शीग्र मुक्ती मिल सकती है बल्कि आपको साक्षात्मा लक्षमी जी का वरदान और आशीरवाद भी मिल सकता है जोतिश शास्त्र में जीरे के कई ऐसे उपाय बताये गए हैं जिनका करके न केवल आप अपने ग्रहों को मजबूत कर सकते हैं बल्कि जीवन में चल रही धन संबंधित परेशानियों से भी मुक्ती पा सकते हैं जोतिश शास्त्र के अनुसार ठीक तरीके से सही मुहूर्थ पर किया जाए तो आपको साक्षात माता लक्ष्मी का इस तरह से वर्दान प्राप्थ हो सकता है जिसके पश्चात न केवल आपके जीवन से धन संबंधित परेशानी समाप्थ हो जाएंगी बल्कि आपको माता लक्ष्मी जी का वर्दान और यदि सही तरीके से किया जाए तो आपकी आर्थिक स्थिती भी बहुत ही मजबूत रहती है। कहा जाता है कि जीरे का सही तरह से उपाय करने से जीवन में आ रही लगातार समस्याएं जो होती हैं, वह शीघ्र समाप्थ हो जाती है। दूसरी तरफ आपका भाग्य इस तरह से आपका साथ देना शुरू कर देता है, जिसके पश्चात आप जिस कार्य को भी शुरू करते हैं, उस कार्य में आपको सफलता मिलती है, दोस्तों मान लीजिए, आपकी कुंडली में वास्तु दोश है, मंगल दोश है, शनी दोश है, आपके जीवन में बहुत सारी परेशानिया है, जिससे आप बहुत ज्यादा तूट चा, के हैं आपको किसी ऐसी बीमारी ने जकड लिया है, जिसका इलाज कराकर आकर ठक गए हैं, परन्तु कोई लाभ नहीं मिल रहा है, तो केवल आज के इस वीडियो को अंत तक बिना उक्ति मिल जाएगी, इसलिए दोस्तों इस वीडियो को बहुत ध्यान से अंत तक देखिएगा, क्योंकि दोस्तों जीरा एक बहुत साधारन सी चीज है, जो बड़े आराम से मिल जाया आती है, परन्तु इसका उपाय कैसे करना है, आपको वो आपको पता नहीं होगा, दोस लक्षमी जी के सामने दिन पर और सही मुहूर्त कर लें, तो उस व्यक्ति को साक्षात माता लक्षमी जी का बढ़ता और वो आशीरवाद मिलता है, जिसके पश्चात उस व्यक्ति को कभी भी जीवन में धन की कोई कमी नहीं होती है, इसलिए दोस्तों, यदि आप भी चाह लक्षमी जी की कृपा आप पर और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे, माता लक्षमी जी के आशीश वाड से आपके जीवन में धन की वर्षा हो और आपको कभी भी धन की कोई कमी नहीं हो, माता लक्षमी जी आपके घर पर करने आए, और माता लक्षमी जी के आशीरव आप जिस कार्य को भी शुरू करें उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त हो तो पहले तो आप पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कॉमेंट बॉक्स में जल से जल्द लिख दीजिए जैमा लक्ष्मी और एक काम कीजिए कॉमेंट बॉक्स में अपनी राशी भी डाल दीजिए का आपकी राशी के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा इस उपाय को करके आप कोई भी लाभ पा सकते होंगे दोस्तों वो आकर हम आपकी कम्प्लेन का रिपलाई में बता देंगे परंतु के लिए आपको व व्यक्ति कभी भी कर लेता है, तो मान के चलिए उसकी रातों की नींद गायब हो जाती है, वो खाना ठीक से नहीं खा पाता है, उसकी इतनी परिशानी आ जाती है, जिसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते हैं, और आप भी यदि उन व्यक्तियों में से, जिसने कोई करजा ले रखा है, तो आज आपको हमें एक उपाय बताने रही है, का… जिसके पश्चात आपका करजा पूरी तरह से समाप्थ हो जाएगा, देखिए, पांच सप्ताह, आपको यह उपाय करना है, पांच सप्ताह, मतलब पांच शुक्रवार और पांच सप्ताह तक आप तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं, भोजन का मतलब शराब, मदिरा, तोड़ने के पश्चात, अब आपको पहले शुक्रवार को सुबह उठना है, नहाना धोना है, लाल कपड़े पहनने है, माता लक्ष्मी जी की पूजा में लाल कपड़े पहने तो बहुत ही शुब होता है, अब आपको एक लाल कपड़ा लेना है, लाल कपड़े में आपक भिखशुक बैठा हो, या पोटली उसको दान कर दीजिए, इतना उपाए पांच सप्ताह करनी चाहिए मा, लक्षमी जी की कृपा से आए आपका कर्जा पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा, जिस कर्ज के बोज में आप लोग दबे हुए चले रहते हैं उस कर्ज के बोज से आपको आराम से मुक्ती मिल जाएगी दूसरा, हम आपको जो बताने वाले हैं, वो है घर की बरकत का माहौल उपाय देखिए दोस्तों, शायद यह बात آپको पता ना हो, जब आपके घर की होती है आपके घर की उननती होती है आपके दोस्त यार, ना ते रिश्टेदार, आपके घर पर ऐसी नजर लगा देते हैं, जिसके पश्चात आपके घर की बरकत रुख जाती है और शायद यह बात आपको नापता नजर इतनी बुरी चीज होती है, जो हरे पेड को भी सुखा देती है और मान लीजिए, आपके घर की बरकत ना हो रही है, आपके घर की उन्नती नहीं हो रही है आप चाहते हैं, आपके घर की बरकत आपके घर की उन्नती हो, तो आपको हम एक आसान सा उपाय बताने आ रहे हैं या यदि आप लोग ने गुरुवार की सुभह जस्ट के पश्चात कर लिया, तो दोस्तों आपके घर की बरकत भी होगी, आपके घर की उन्नती भी होगी, परन्तु यह टीम मंगलवार को करना है, तीन मंगलवार करने के पश्चा, आपके घर से नकारात्मक शक्तियां समाप तीन मिर्च रखनी है, चालान रखनी है, बस इतना आपको रखना है, आपको यह चलाना है, और इसका धुआ पूरे घर में दिखाना है, तीन ये उपाय कर लीजिए, आपके घर से सारी नकारात्मक शक्तियां समाप्त हो जाएगी, और आपके घर पर सकारात्मक उर्जा का व कि बुरी नजरों से आपको मुक्ति मिल जाए, तो एक सरलसा उपाय हम आपको बता दे रहे हैं, देखिए, ये उपाय आपको शनिवार के सूर्यास्थ के पश्चात करना है, सूर्यास्थ के पश्चात कभी भी एक ही शनिवार को कर लीजिए, आपको जल्द ही लाभ देख इतना उपाय करने चाहिए। आपके उपर जो भी नजर लगी होगी यह जीरा उस नजर को सुख करके अपने साथ ले जाएगा और आपके उपर से नजर सदैव के लिए समाप्त हो जाएगी। बस इस बात का ध्यान रखिएगा। यह उपाय केवल शनी के दिन किया जाता है। और यदि आप चाहते हैं कि आपका राहू केतु आपका साथ दे। आप जो भी निर्णे ले उस निर्णे से आपको फायदा पहुँचे तो आपको भगवान विश्नुजी की शरण में जाना होगा। एक बात का ध्यान रखिएगा। दोस्तों, किसी भी व्यक्ति के राहू केतु का जो नियंत्रण होता है, वह भगवान विश्नुजी के हाथ में हो है। और आपने यदि भगवान विश्नुजी को पसंद कर लिया है, तो आपको साक्षात माता लक्ष्मी जी का भी आशीरवाद मिलेगा, तो आपको क्या कर देखिए, ये उपाय करने के लिए आपको तीन ब्रहस्पतिवार या उपाय करना होगा, तीन ब्रहस्पतिवार का मतलब आप तीन ब्रहस्पतिवार तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं, पान, मसाला, शराब, मदिरा, ये सब आप बिलकुल सकते हैं, तीन बार ये उपाय करन दिन होता है, वह भगवान विश्णु जी का दिन होता है, आपको सुबह उठना है, नहाना है, ढूंडना है, आपको पीले कपड़े पहनने थे, क्योंकि भगवान विश्णु को पीला रंग अतिप्रिय है.